Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, आज ये एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का थर्ड पार्ट है। आज के सेशन में मांसपेशी तंत्र के सारे क्वेश्चंस कराए जाएंगे जो आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। तो दोस्तों रेडी हो जाइए सभी क्वेश्चंस को एक एक करके देखने के लिए। वीडियो को पूरा देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि एक छोटा सा क्वेश्चंस जो आप इजी समझते हैं वो भी आपको सिलेक्शन से बाहर कर सकता है। तो एक एक क्वेश्चन पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। और physical education के आल कंपटीशन एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं सभी लोग देख, देख सकते हैं, सभी के लिए वीडियो है और सभी का ऑलमोस्ट सिलेबस सेम होता है। और जैसे कि आपका सबसे पहले अभी एग्जाम है वर्तमान में Uttarakhand LT grade 2024 का 18 अगस्त को, तो सभी प्रिपरेशन करने वाले ज़रूर देखें। और जैसे जैसे एग्जाम जिसका जिसका आता रहेगा मैं उसके हिसाब से वीडियो बनाती रहूँगी। तो अभी सभी लोग देखें, तो मैं 18 अगस्त से पहले सभी कुछ कंप्लीट करने की कोशिश करूँगी दोस्तों, फिर भी आप अपने सेल्फ स्टडी पर भी ध्यान दीजिएगा। तो चलती है आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है कि मांसपेशी तंतु के संकुचन एलिमेंट, कॉन्ट्रैक्टाइल एलिमेंट को क्या कहते हैं। तो दोस्तों जो मांसपेशी तंतु होता है, छोटे-छोटे तंतु फाइबर एक छड़ के समान होता है, उससे बना होता है, जिसमें रेड मसल फाइबर और व्हाइट मसल फाइबर होते हैं। जैसे कि मांसपेशी में दो फिलामेंट्स होते हैं, एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट। एक्टिन जो पतला फिलामेंट होता है, थिन फिलामेंट, एंड मायोसिन जो है मोटा फिलामेंट होता है। तो एक्टिन छड़ों के मायोसिन छड़ों पर फिसलने पर मांसपेशी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होती है। तो जो एक्टिन और मायोसिन होता है, जैसे कि यहाँ पे हम आ-, आपको थोड़ा बना के हम दिखा सकते हैं, ये जो है आपका मायोसिन है बीच में, और जो यहाँ पे आप मैं बना रही हूँ ये एक्टिन है, ठीक है। बीच वाला जो पतला फिलामेंट है क्या है, एक्टिन है, और मोटा फिलामेंट जो है क्या है, मायोसिन है। तो एक्टिन की एक लाइन होती है जिसे हम सार्कोलेमा या जेड लाइन कहते हैं, ठीक है। इन दोनों जेड लाइन के बीच एक्टिन और मायोसिन होती है, ठीक है। इसको हम एक्टिन बोलते हैं और इसको मायोसिन बोलते हैं। तो ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं, मायोसिन बोलते हैं। तो एक्टिन और मायोसिन जो होता है मांसपेशी तंतु है। तो यहाँ पे क्या क्या है, संकुचन एलिमेंट। तो जब एक्टिन और मायोसिन पर फिसलता है तो क्या होता है, दोनों जेड लाइन पास हो जाते हैं, यानी एक्टिन की लाइन दोनों पास हो जाती है। तो यहाँ पे एच लाइन होती है, तो एच में, एच में केवल मायोसिन प्रेजेंट होता है। और दोस्तों आई बैंड होता है, यहाँ पे आई बैंड, यहाँ पे आप देख सकते हैं आई बैंड होता है, यहाँ पे केवल एक्टिन प्रेजेंट होता है और ए बैंड में एक्टिन और मायोसिन दोनों प्रेजेंट होता है। यहाँ पे एम लाइन होता है, एक बीच में लाइन होती है। तो जब मांसपेशी कॉन्ट्रैक्ट होती है एक्टिन फिलामेंट मायोसिन पर, तो दोनों जेड लाइन पास आ जाते हैं और एम लाइन जो है वो गायब गायब हो जाता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है दोस्तों, जो मांसपेशी की कॉन्ट्रेक्टाइल यूनिट है, संकुचनशील इकाई होती है, उसको सार्कोमियर कहते हैं, ठीक है। तो इस दोनों जेड लाइन के बीच में जो एक्टिन और मायोसिन है, इसी को हम सार्कोमियर कहते हैं, ठीक है, सार्कोमियर कहते हैं। तो एक्टिन मायोसिन वाला जो भाग है, तो तो मांसपेशी की कॉन्ट्रेक्टाइल यूनिट जो होता है उसको सार्कोमियर कहा जाता है, संकुचनशील इकाई। और पेशी की कार्यात्मक इकाई जो होती है वो मायोफाइब्रिल यानी कि पेशी तंतु को कहा जाता है। तो यहाँ पे संकुचन एलिमेंट पूछा है, यानी कि कॉन्ट्रेक्टाइल यूनिट जो सिकुड़ा हुआ तत्व है, तो सिकुड़ कौन रहा है, एक्टिन यानी कि मांसपेशी तंतु सिकुड़ रहा है, इसलिए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन मायोफाइब्रिल यानी मांसपेशी तंतु। अगर यहाँ पे संकुचनशील यूनिट पूछता तो यहाँ पे सार्कोमियर हो जाता है, याद रखिए। क्वेश्चन नंबर टू है, मांसपेशी कोशिका को क्या कहा जाता है? तो अभी जस्ट मैं बताई कि इसकी सबसे छोटी इकाई होती है मांसपेशी तंतु यानी फाइबर, ठीक है। तो मांसपेशी कोशिका को पेशीय तंतु बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मांसपेशी तंतु का समूह किसके द्वारा ढका रहता है? तो दोस्तों जो मांसपेशी हमारी होती है इस प्रकार की एक बंडल जैसे में ढकी रहती है, तो इस सबसे बाहरी समूह को घेरे रहता है एपीमाइसियम, ठीक है। और इसमें से बहुत सारे छोटे छोटे क्या निकलते हैं, फाइबर निकलते हैं। एक बंडल से कई सारे फाइबर निकलते हैं इसमें, ठीक है, ये बंडल जैसे होते हैं। फिर यहाँ से निकला, ठीक, कई सारे, तो इन बंडलों को घेरे रहता है पेरीमाइसियम और एक मांसपेशी तंतु को घेरे रहता है एंडोमाइसियम, याद रखिएगा। तो मांसपेशी तंतु संपूर्ण मांसपेशी को कौन सी कनेक्टिव टिश्यू घेरे रहती है, तो एपीमाइसियम। और मांसपेशी तंतु के समूह को फासिकुलस बोलते हैं, तो उसको घेरे रहता है पेरीमाइसियम। और एक मांसपेशी को घेरे रहता है एक मांसपेशी तंतु के एंडोमाइसियम, याद रखिएगा। और मांसपेशी फाइबर जो है जिस झिल्ली से घिरा रहता है उसको सार्कोलेमा कहते हैं, और जो कनेक्टिव टिश्यू से घिरा रहता है तो सब संपूर्ण मांसपेशी को घिरा रहता है कौन सा कनेक्टिव टिश्यू, एपीमाइसियम। मांसपेशी तंतु के समूह यानी फासिकुलस को घिरे रहता है पेरीमाइसियम, और एक मांसपेशी तंतु को घिरे रहता है कनेक्टिव टिश्यू एंडोमाइसियम।
और अगर ये पूछेगा कि मांसपेशी तंतु किस झिल्ली से घिरी रहती है तो सार्कोलेमा। मांसपेशी तंतु के अंदर कौन सा तरल पदार्थ भरा रहता है तो सार्कोप्लाज्म में। ये सभी चीजें याद रखिएगा। तो अभी आप समझ गए, क्या समझे कि संपूर्ण मांसपेशी को घिरे रहता है एपीमाइसियम। मांसपेशी तंतु के जो बंडल होते हैं, समूह होता है जिसे फासिकुलस बोलते हैं, उसको घेरे रहता है पेरीमाइसियम। एक मांसपेशी तंतु को घेरे रहता है एंडोमाइसियम। तो यहाँ पे मांसपेशी तंतु का, पेशी तंतु का समूह पूछा है किसके द्वारा घिरा रहता है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका पेरीमाइसियम। आई होप कि आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी उसी पर आधारित है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंकाली पेशी में प्रत्येक पुलिका यानी फॉसिकुलस जो मांसपेशी तंतु का समूह होता है कि चारों ओर संयोजी ऊतक आच्छाद यानी घेरे रहता है, तो क्या कहलाता है? अभी जस्ट मैं बताई हूँ संपूर्ण मांसपेशी को एपीमाइसियम कनेक्टिव टिश्यू, और मांसपेशी तंतु के समूह यानी पुलिका या फासिकुलस को पेरीमाइसियम, और एक मांसपेशी तंतु को एंडोमाइसियम। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? पेरीमाइसियम। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, सार्कोप्लाज्म में प्लाज्म पाया जाता था। अभी जस्ट मैं बताई हूँ कि मांसपेशी, एक मांसपेशी फाइबर तंतु जिस झिल्ली से घिरी रहती है उसको सार्कोलेमा कहते हैं, और उसके अंदर जो तरल पदार्थ भरा रहता है उसको सार्कोप्लाज्म कहते हैं। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा मांसपेशी कोशिका में। सार्कोप्लाज्म किसमें पाए जाते हैं? तो मांसपेशी कोशिका में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि मांसपेशी में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो दोस्तों मांसपेशियों में एक्टिन और मायोसिन दो फिलामेंट पाए जाते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक्टिन और मायोसिन। एक्टिन जो होता है वो थिन फिलामेंट यानी पतला फिलामेंट होता है, जिसके अंदर भी दो प्रोटीन होते हैं, ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन। और मायोसिन जो होता है थिक यानी मोटा फिलामेंट होता है, जिसके साथ एटीपी भी रहते हैं। और एक्टिन छड़ों के मायोसिन छड़ों पर फिसलने पर जो होता है मांसपेशी कंट्रैक्ट होती है, क्योंकि मांसपेशी मायोसिन में क्या होता है, हैंड होता है, हाथ जैसे जो खींचते हैं, क्या कहते हैं एक्टिन को, और एक्टिन में गैप होता है, उस गैप में मायोसिन का हैंड फंसता जाता है और मांसपेशी कंट्रैक्ट होती है। जब कंट्रैक्ट नहीं होना होता है, रिलैक्स्ड होता है, तो मांसपेशी एक्टिन में जो गैप होता है वहाँ पे कुछ द्रव भर जाता है। ठीक है, जब, जब नहीं कंट्रैक्ट नहीं होता है तो जहाँ पे मांसपेशी हैंड अटैच होता है वहाँ मायो ट्रोपोमायोसिन अटैच हो जाता है, जिससे मायोसिन जो है एक्टिन को अपनी तरफ नहीं खींच पाता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों कि मोटा फिलामेंट में लंबा प्रोटीन समाविष्ट होता है जिसका नाम है। तो दोस्तों अभी जस्ट में बताएं कि दो प्रोटीन फिलामेंट होता है या तंतु फिलामेंट होते हैं, एक्टिन और मायोसिन। जो एक्टिन होता है उसको थिन फिलामेंट यानी पतला फिलामेंट बोला जाता है, और जो मायोसिन होता है वो मोटा फिलामेंट यानी थिक फिलामेंट होता है। तो यहाँ पे मायोसिन आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड क्वेश्चन नंबर एट है, लाल तंतु से बनी स्लो ट्विस्ट मांसपेशियां उपयुक्त होती हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि जो हमारे मांसपेशी तंतु यानी फाइबर होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, red muscle fibre and white muscle fibre. जो रेड मसल फाइबर होते हैं वो स्लो ट्विस्ट फाइबर होते हैं, यानी धीरे धीरे संकुचित होते हैं। और जो वाइट मसल फाइबर होते हैं वो फास्ट ट्विस्ट फाइबर होते हैं, यानी कि तेज तेज संकुचित होते हैं। और जो वाइट मसल फाइबर होते हैं वो कंकाली मांसपेशी यानी कि जो आपके कंकाल मांसपेशी ऐच्छिक पेशियां हैं उसमें ज़्यादा पाई जाती हैं। जो रेड मसल फाइबर होते हैं वो हृदय मांसपेशी में ज़्यादा पाई जाती हैं। तो जो रेड मसल फाइबर होती है स्लो ट्विस्ट होती है, वो एरोबिक होती है, ऑक्सीजन के साथ कार्य करती है। एंड एंडोरेंस वाले सहनशीलता वाले गेम और लंबी दूरी की दौड़ों में ज़्यादा काम करती है। और रेड मसल फाइबर में माइटोकॉन्ड्रिया अधिक होती है, इसलिए सहनशीलता में अधिक एक्टिव रहता है, सहनशीलता के लिए अच्छा होता है। जो वाइट मसल फाइबर होता है अनएरोबिक होता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जो क्रियाएं होती हैं जैसे कि जो मसल्स वाले जो शक्तिवर्धक कार्य होते हैं, स्प्रिंट दौड़े जैसे हो गया, इसमें रेड वाइट मसल फाइबर कार्य कर रही है। तो इस प्रकार आप कह सकते हैं कि लाल तंतु से बनी स्लो ट्विस्ट मांसपेशियां उपयुक्त होती हैं कि किसके के लिए, किसके लिए, तो सहन शक्ति के लिए, एंडोरेंस के लिए। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा एंडोरेंस के लिए, यानी कि जो लाल तंतु से बनी स्लो ट्विस्ट मांसपेशी फाइबर होती हैं वो सहनशीलता के सहन शक्ति के लिए, एंडोरेंस के लिए उपयुक्त होती हैं। इनकी उपयोगिता तब अधिक होती है जब शरीर में लंबे समय तक थकान और तनाव पैदा करने वाले कार्य करता है। ये मांसपेशियां ऑक्सीजन की अनुकूलतम आपूर्ति बनाए रखने के कारण अधिक सहनशीलता प्रदान करती हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, पेशीय विज्ञान यानी किनसियोलॉजी के जनक कौन है? तो दोस्तों एक कई बार रिपीट हुआ है, अरस्तु है, जो ग्रीक के एक महान वैज्ञानिक अरस्तु को पेशी विज्ञान यानी किनसियोलॉजी का जनक माना जाता है। उन्होंने मनुष्य के शरीर में गुरुत्वाकर्षण के नियमों एवं गति तथा उत्तोलक यानी लीवर के सिद्धांतों को भी प्रतिपादित किया था।
क्वेश्चन नंबर दस है कि किनसियोलॉजी का अध्ययन किससे संबंधित है? तो किनसियोलॉजी का संबंध किनसियोलॉजी दो ग्रीक भाषा के शब्द काइनेसिस एंड लोगोस से मिलकर बना हुआ है। काइनेसिस का अर्थ होता है गति और लोगोस का अर्थ होता है अध्ययन करना या ज्ञान, यानी कि गति का अध्ययन करना। किनसियोलॉजी विषय एक संगठित और विविधता का ज्ञान ढांचा है जिसमें इसे एक विज्ञान कहा गया है। मानवीय निष्पादन से जुड़ी गतियों से संबंधित होता है और संक्षिप्त में इसे मानव गति विज्ञान कहा जाता है। तो यहाँ पे यहाँ पे क्या राइट आंसर हो जाएगा? मानव गति विज्ञान यानी कि मानव क्रियाओं, आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गति विज्ञान किनसियोलॉजी के जनक कौन है? तो अभी जस्ट मैं बताई हूँ, अरस्तु है। क्वेश्चन नंबर बारह है, पेशी विज्ञान यानी किनसियोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो दोस्तों गति का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि मानव शरीर में मांसपेशियों के प्रकार कौन होते हैं? तो आप जानते हैं तीन प्रकार की मांसपेशियां होती हैं, रेखित, अरेखित और हृदय पेशियां। रेखित पेशी को वॉलेंट्री और अरेखित को इनवॉलेंट्री और हृदय पेशी को कार्डियक मसल्स कहते हैं। तो voluntary, involuntary and cardiac muscles आपका राइट आंसर होगा। जैसा कि दोस्तों आप जानते ही हैं कि जो रेखित पेशियां यानी कि जो स्केलेटल मसल्स होती हैं वो बहुकेंद्र की होती हैं और बेलनाकार होती हैं और कंकाल से कंकाल मांसपेशियां होती हैं और तीव्र संकुचन होता है इसमें, जैसे कि एक सेकेंड में दस से बारह बार संकुचन हो जाता है और इसमें लैक्टिक एसिड बनते हैं ऐच्छिक पेशियों में और श्वेत पेशी तंतु की अधिकता होती है, जो वाइट मसल फाइबर होती है वो जो कंकाली मांसपेशी होती है ऐच्छिक पेशियों में ज़्यादा होती है, याद रखिएगा। और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम के द्वारा संचालित होती हैं ऐच्छिक पेशियाँ। और जैसे कि ऐच्छिक पेशियों में जैसे हमारा bicep, triceps, deltoid, quadriceps, pectoralis major आदि हैं, ये सभी ऐच्छिक पेशियाँ हैं जो हमारी इच्छा अनुसार कार्य करती हैं, जो जिसका संचालन जो है सी एन एस करता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ठीक है। और जो अरेखित पेशियाँ होती हैं, अनैच्छिक होती हैं, उसमें लंबे तुर्क आकार की होती हैं, अकंकाली होती है, इसमें कंकाल से कोई लेना देना नहीं होता है, इसमें धीमा संकुचन होता है, इसमें लैक्टिक एसिड नहीं बनता है, ये लाल पेशी तंतु की यहाँ ज़्यादा उपस्थिति होती है, याद रखिएगा। तो श्वेत पेशी तंतु की कहाँ उपस्थित होती है ज़्यादा? तो रेखित पेशियों यानी ऐच्छिक पेशियों में, कंकाली पेशियों में, जबकि लाल पेशी तंतु जो है हृदय पेशियों और अरेखित पेशी में ज़्यादा होते हैं। और अरेखित पेशियों अनैच्छिक में स्वायत्त तंत्रिका तंत्र यानी कि एएनएस ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के द्वारा संचालित होती हैं। याद रखिएगा जो रेखित पेशियां हैं, कंकाली मांसपेशियां हैं, उसको सेंट्रल नर्वस सिस्टम संचालित करता है, नियंत्रण करता है। उसके अलावा जो अनैच्छिक और हृदय पेशियां हैं उन दोनों को एएनएस यानी ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम यानी स्वायत्त तंत्रिका तंत्र द्वारा नियंत्रित होता है।
और अनैच्छिक पेशियां आंतरिक भागों जैसे छोटी आंत, बड़ी आंत, पेट, फेफड़े, लीवर, श्वास नली, ये सभी में अनैच्छिक पेशियां होती हैं, जो स्मूथ मसल्स बोला जाता है। एंड हृदय पेशियां जो होती हैं उसमें धीमा संकुचन होता है, लैक्टिक एसिड नहीं बनता है और सर्वाधिक लाल पेशी तंतु उपस्थित होती हैं हृदय पेशियों में, याद रखिएगा। सर्वाधिक लाल पेशी तंतु किसमें उपस्थित होती है? हृदय पेशियां में। और व्हाइट मसल फाइबर किसमें होते हैं ज़्यादा? कंकाली मांसपेशी, ऐच्छिक पेशियों में। और रेड मसल फाइबर सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है? हृदय पेशियों में, याद रखिएगा। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र हृदय पेशियाँ और अनैच्छिक पेशियाँ दोनों को नियंत्रित करती हैं एएनएस, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, याद रखिएगा। क्वेश्चन हर बार घुमा घुमा के अलग अलग पूछा जाता है। और जो हृदय पेशियाँ होती है तीन मांसपेशियों से बनी होती हैं, एपीमाइसियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। एपीमाइसियम की जो होती है सबसे बाहरी परत, वो पेरिकार्डियम की दो तीन परतों से बनी होती है, जिसके बीच में सेरस नामक पदार्थ भरा रहता है। और जो सेरस नामक पदार्थ होता है ये हमारे हृदय को बाहरी धागा आघातों से रक्षा करता है, ठीक है। एंड इसे माइटोकॉन्ड्रिया अधिक होती है, सबसे ज़्यादा माइटोकॉन्ड्रिया ग्लाइकोजन के कण जो होता है वो हृदय पेशियों में होता है। जो रेखित पेशियाँ होती हैं, कंकाली मांसपेशियाँ, उसको संकुचन के लिए एक्टिनोमायोसिन फिलामेंट होते हैं। और जो हृदय पेशियाँ होती हैं अपने आप संकुचन होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है दोस्तों, धैर्य बना के वीडियो देखिएगा, लंबा जरूर हो जाएगा, पैंतालीस छियालीस क्वेश्चन हैं, लेकिन मैं एक एक क्वेश्चन को ऐसे एक्सप्लेन कर रही हूँ को आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, जिससे आप एग्जाम हॉल में अच्छे से हल कर सकेंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अस्थियों के साथ जुड़ी होती हैं। तो अस्थियों के साथ कौन सी जुड़ी होती है दोस्तों, जिसे हम कंकाली मांसपेशी या स्केलेटल मसल्स भी बोलते हैं, तो रेखित पेशियाँ यानी कि ऐच्छिक पेशियाँ। और अस्थियों के साथ इसको जोड़े कौन रखता है, तो टेंडन, ठीक है। तो शुरुआती और अंतिम छोर होते हैं ऐच्छिक पेशियों को टेंडन, टेंडन के द्वारा जुड़ी रहती हैं। जो टेंडन होता है ऐच्छिक पेशियों को कंकाल से जोड़ती हैं, और जो लिगामेंट होता है दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, संधि और पेशियों के बीच स्थित अभिग्राहक को क्या कहते हैं? तो दोस्तों संधि और पेशियों के बीच जो अभिग्राहक होते हैं, जैसे कि आपने सुना होगा न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, ठीक है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, न्यूरॉन और पेशियों का जंक्शन। लेकिन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, संधि और पेशियों के बीच जो स्थित अभिग्राहक होते हैं उसको हम कहते हैं स्वामित्व अभिग्राहक। इसको हम इंग्लिश में कहेंगे प्रोप्रायोसेप्टर्स, ठीक है, प्रोप्रायोसेप्टर्स। यह संधियों, पेशियों, कंडराओं, स्नायुओं आदि में स्थित संवेदी तंत्रिका यानी जो सेंसरी ऑर्गन होती हैं, सेंसरी नर्व होती हैं, तंतुओं के स्वतंत्र व नग्न छोर होते हैं इसमें। और ऐच्छिक गतियों, तनाव और खिंचाव, संतुलन एंड दबाव आदि के कारण उत्पन्न अंतः उद्दीपनों को ग्रहण करते हैं।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, मांसपेशियों, मांसपेशियां जो इच्छा या दिमाग से संचालित होती हैं इसे क्या कहते हैं? तो जो अभी जस्ट मैं बताई हूँ कि जो हमारी रेखित पेशियाँ होती हैं, कंकाली पेशियाँ होती हैं, उसको सेंट्रल नर्वस सिस्टम संचालित करता है। उसके अलावा जो अनैच्छिक और हृदय पेशियां हैं उन दोनों को संचालित करता है A N S, autonomic nervous system. तो जो हमारे दिमाग या इच्छा से संचालित होती हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम से, उसे हम ऐच्छिक पेशियाँ कहते हैं। क्या कहते हैं? ऐच्छिक पेशियाँ। जब ऐच्छिक पेशियों में जो आवेग से सेंट्रल नर्वस सिस्टम से कोई सूचना आती है या इम्पल्स आती है, तब हमारी जो जैसे कि मोटर नर्व के थ्रू आता है, तब हमारी पेशियाँ जो है वो कार्य करती हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, अनैच्छिक पेशी का दूसरा नाम क्या है? तो अनैच्छिक पेशी का दूसरा नाम अरेखित पेशी है, स्मूथ मसल्स है, और क्या क्या कहते हैं अनैच्छिक पेशी को? Involuntary, unstriated, non striated and smooth muscles आदि नामों से जानते हैं। जबकि रेखित पेशी को हम ऐच्छिक पेशी, skeletal muscles, voluntary muscles, striated muscles, striated muscles आदि नामों से जानते हैं और हृदय पेशी को कार्डियक मसल्स के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि हृदय की मांसपेशियां किस प्रकार की होती हैं? दोस्तों यह हमारे इच्छा अनुसार नहीं काम करती हृदय मांसपेशियां, ये जीवन प्रयत्न कार्य करती हैं। ठीक है, लगातार सिक्योरिटी फैलती रहती है। जिस दिन इसका सिकुड़ना फैलना या कार्य करना बंद हो जाएगा, इंसान जीवित नहीं रहेगा, मृत्यु हो जाएगा। यानी समस्त जीवन के दौरान बिना थकावट के कारण काम करती रहती हैं। यह अनैच्छिक मांसपेशियां हैं जिन पर हमारा कोई भी नियंत्रण नहीं होता है। ये अनैच्छिक प्रकार की होती है, हमारे इच्छा अनुसार कार्य नहीं करती हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मांसपेशियों में किस तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है? तो दोस्तों वह होता है ग्लाइकोजन। जैसे कि जो भी हम खाते हैं, जैसे कि हम कार्बोहाइड्रेट खाएं, जा करके हमारे शरीर में किस में कन्वर्ट हो गया? ग्लूकोज में। उसी ग्लूकोज को जो है, जो इंसुलिन होता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके जमा कर जाता है हमारे लीवर और मांसपेशियों में। सबसे ज़्यादा मांसपेशियों में होता है जमा। तो ये अगर हमारी मांसपेशियों में ग्लाइकोजन पर्याप्त मात्रा में है तो हम देर तक कार्य कर सकते हैं, थकते नहीं हैं, एनर्जी बना रहता है। तो ग्लाइकोजन को स्टोर करके कौन रखता है और मांस और क्या कहते हैं जो ऑक्सीजन को बांध के कौन रखता है मांसपेशियों में? तो मायोग्लोबिन होता है। और मांसपेशियों का रंग जो है लाल क्यों दिखाई देता है? तो मायोग्लोबिन के कारण दिखाई देता है, ये भी याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर बीस है, टेलर्स मसल्स का नाम है। तो दोस्तों टेलर्स मसल्स किसको कहते हैं? सार्टोरियस मसल्स को, जो हमारे जांघ की पेशी होती है, सार्टोरियस मसल्स, पट्टा पेशी जिसे कहा जाता है, वो हमारे हिप को फैलने या सिकुड़ने में मदद करती हैं। डेल्टॉइड्स मसल्स हमारे कंधों में होती हैं, ठीक है, जिसे लिफ्टर मसल्स भी बोला जाता है। एंड कॉफ मसल्स जो होती हैं, कॉफ मसल्स हमारे गैस्ट्रोनीमियस जो पेशी होती है उसे कहा जाता है। गैस्ट्रोनीमियस जो है तीन पेशियों से मिलकर बना होता है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडेनियस। सॉरी दोस्तों, जो गैस्ट्रोनीमियस होती है उसको कॉफ मसल्स कहते हैं, जो हमारे पिछले घुटने के जो पिंडली मसल्स होती है, घुटने के नीचे की जो पीछे होती है उसे कहते हैं। और जो हेमस्ट्रिंग मसल्स होती है, ऑप्शन नंबर जो डी है, वो हमारे जांघ के पीछे की मसल्स होती है, जो तीन पेशियों से मिलकर बना होता है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडेनियस। जो हेमस्ट्रिंग मसल्स होती है घुटने को मोड़ने में काम आती है, और जांघ के सामने जो पेशी, जांघ के ऊपर होती है सामने, वो क्वाड्रिसेप्स मसल होती है, जो घुटने को फैलाने में मदद होती है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, फेंकने से जुड़े खेल स्पर्धाओं में संलग्न मुख्य पेशी का क्या नाम है, यानी थ्रोइंग मसल्स किसे कहते हैं दोस्तों? तो आप जानते हैं थ्रोइंग मसल्स जो है हमारे जो वक्ष पर पेशी होती है उसको पेक्टोरलिस मेजर कहते हैं। यहाँ हिंदी में दिया है बृहद अंश पेशी, तो इसको हम कहते हैं पेक्टोरलिस मेजर पेशी, ठीक है। तो थ्रोइंग मसल्स किसे कहते हैं? पेक्टोरलिस मेजर। याद रखिएगा, बॉक्सर मसल्स सेरेटस एंटीरियर को कहते हैं, रोइंग मसल्स लैटिमस डोर्सी को कहते हैं, and swimmer muscles deltoid and latissimus dorsi दोनों को कहते हैं। थ्रोइंग मसल्स फेंकने के लिए pectoralis major, talar muscles sartorius को कहते हैं, मलखम या राइडर मसल्स एरेक्टर मंगस को कहते हैं, लिफ्टर मसल्स डेल्टाइड मसल्स को कहते हैं, कॉफ मसल्स गैस्ट्रोनीमियस को, एंड आगे की ओर झुकने में कौन सी मांसपेशी संकुचित होती है तो क्वाड्रिसेप्स मसल्स, और राइट क्लिम्बर मसल्स को कहा जाता है लैटिमस डोर्सी को, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप देखना चाहते हैं दोस्तों कि किस मांसपेशी का क्या कार्य है, तो आप एनाटॉमी फिजियोलॉजी की Playlist में जाइए, मसल्स वाला सारे वीडियोज देखिए, कौन सा मांसपेशी कहाँ पे स्थित है, ये सभी चीज़ें मैंने डिटेल में बताया हुआ है थ्योरी सेशन में। नेक्स्ट है, अमाशय में पदार्थ के प्रवेश की अनुमति देने वाली वलय को क्या कहते हैं? तो दोस्तों दो दरवाजे होते हैं अमाशय यानी स्टोमच में, एक कार्डियक और एक पाइलोरिक। जो कार्डियक हृदय संवहनी होता है, कार्डियक जो द्वार होता है वो जो ग्रास नली से भोजन आता है आमाशय में आने के लिए होता है और वापस ग्रास नली में नहीं जाने देता है। और फिर जो दूसरा दरवाज़ा होता है पायरोलिक, जो भोजन को छोटी आंत में डुओडेनम में भेजता है और पुनः छोटी आंत से आमाशय में नहीं आने देता है। क्वेश्चन नंबर तेईस है कि ज़्यादातर मांसपेशियां जो कूल्हे के जोड़ को गति प्रदान करती हैं उसका उद्गम कहाँ होता है? दोस्तों उसका उद्गम होता है श्रोणी से। दोस्तों जो ग्लूटियस मांसपेशी होती है तीन मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, जैसे कि आपके बीपीएससी टीआरई थ्री में पूछा हुआ था कि जो हमारे कूल्हे की सबसे छोटी मसल्स कौन होती है, ये पूछा हुआ था। तो आप जानते हैं हमारे शरीर की सबसे बड़ी मसल्स होती है आपकी ग्लूटियस मैक्सिमस, और सबसे लंबी होती है सार्टोरियस, सबसे छोटी होती है कान की स्टेपेडियस, सबसे मजबूत मसल्स होती है और निचले जबड़े जो मैंडिबल हड्डी के ऊपर चढ़ा होता है मसेटर मसल्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूछा था कि कौन सा मसल्स कूल्हे की सबसे छोटी मसल्स है, ये पूछा हुआ था। तो अब जान आपको बता दें कि जो कूल्हे की यानी कि मसल्स होती है तीन मसल से, जो ग्लूटस मसल्स होती है कूल्हे की, वो तीन मसल से मिलकर बनी होती हैं, ग्लूटियस मैक्सिमस, ग्लूटियस मिनिमस और ग्लूटियस मेडियल। तो ग्लूटियस मैक्सिमस होती है कूल्हे की सबसे बड़ी मसल्स और शरीर की भी सबसे बड़ी मसल्स होती है, और ग्लूटियस मीडियस जो होती है मध्य में होती है तो उससे थोड़ा छोटी होती है, और सबसे छोटी होती है ग्लूटियस मिनिमस जो सबसे छोटी व सबसे गहरी मसल्स होती है। याद रखिएगा तीन पेशियों से मिलकर बनी होती है gluteus muscles, gluteus maximus, gluteus medius और ग्लूटियस मिनिमस। ठीक है, जिसमें सबसे बड़ी होती है ग्लूटियस मैक्सिमस और मीडियम होता है ग्लूटियस मीडियस, सबसे छोटी और गहरी होती है ग्लूटियस मिनिमस। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, श्रोणी को मोड़ने में प्रयुक्त मांसपेशी के रूप में जानी जाती है। श्रोणी को मोड़ने के लिए, तो श्रोणी को मोड़ने और घुटने को फैलाने दोनों में मदद करता है आपका क्वाड्रिसेप्स मसल, जिसे चतुःशिरस्क बोलते हैं। याद रखिएगा यहाँ पे चतुःशिरस्क का मतलब होता है क्वाड्रिसेप्स। इंग्लिश वर्जन में मैं नहीं लाई हूँ, लेकिन फिर भी मैं उसका इंग्लिश वाला जो वर्ड है मैं बता रही हूँ। यहाँ पे चतुःशिरस्क का मतलब है क्वाड्रिसेप्स मसल्स, और क्वाड्रिसेप्स मसल जो है वो चार पेशियों से मिलकर बना होता है, Rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis. चारों मिलकर क्वाड्रिसेप्स फेमोरिस मसल्स कहलाते हैं और जो जांघ की सबसे मजबूत शक्तिशाली मसल्स हैं और यह हमारे श्रोणी को मोड़ने और घुटने को फैलाने में मदद करता है। और घुटने को मोड़ने में कौन मदद करता है? जो घुटने के पीछे, जांघ के पीछे जो मसल्स होती है हैमस्ट्रिंग, जो तीन पेशियों से मिलकर बनी होती है हैमस्ट्रिंग मसल्स, यानी बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडेनियस। तो हैमस्ट्रिंग ग्रुप की जो मसल्स होती हैं वो घुटने को मोड़ने में काम आती हैं। जो क्वाड्रिसेप्स ग्रुप की मसल्स होती हैं चारों, वो घुटने को फैलाने और हिप को मोड़ने में काम आती हैं, श्रोणी को मोड़ने में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि कोहनी की संधि को मोड़ने यानी फ्लेक्शन और विस्तार यानी एक्सटेंशन में कौन सी मांसपेशी सहायक होती है? तो कोहनी को मोड़ने में आपका मुख्य भूमिका अदा कर रही है बाइसेप्स मसल्स फ्लेक्शन के लिए, और विस्तार करने में ये के लिए मुख्य भूमिका अदा कर रही है आपका एक्सटेंसर के लिए तो ट्राइसेप्स मसल्स। यहाँ पे बाइसेप्स और ट्राइसेप्स आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि ट्राइसेप्स पेशी का दूसरा, ट्राइसेप्स पेशी का मुख्यतः निम्नलिखित किस क्रिया में संबंध होता है? तो ट्राइसेप्स मसल जो होता है दोस्तों, हमारे ह्यूमरस मसल हड्डी जो होता है उसके ऊपर बाइसेप्स जो कोहनी को, एल्बो को मोड़ने में काम आता है। जो ट्राइसेप्स होता है उसके विपरीत वो कोहनी को विस्तार करने में काम आता है। यहाँ पे कोहनी विस्तार आपका राइट आंसर हो जाएगा छब्बीस का। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि बाइसेप्स फेमोरिस मांसपेशियां हैं, इसके आंदोलन से मुख्यतः उत्पन्न होने वाली प्रक्रिया का क्या नाम है? तो दोस्तों जब रेक्टस फेमोरिस बोलेगा तो वो आपका क्वाड्रिसेप्स का भाग होगा, लेकिन जो बाइसेप्स फेमोरिस बोलेगा ये हेमेस्ट्रिंग का भाग है। तो हेमेस्ट्रिंग जो जांघ के पीछे की मसल्स होती है तीन मांसपेशियों से मिलकर बनी होती हैं, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडिनियस। इन सभी का कार्य होता है घुटने को मोड़ना, यानी कि घुटने का आकुंचन, यानी कि नी फ्लेक्शन। याद रखिएगा, नी फ्लेक्शन को हम हिंदी में फ्लेक्शन को आकुंचन कहते हैं और एक्सटेंशन को प्रसारण कहते हैं। ठीक है, तो नी फ्लेक्शन यानी कि घुटने का आकुंचन। तो मैं आपको इंग्लिश में कर दे रही हूँ, बोल दे रही हूँ, आपको दिक्कत नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि मदिरा सीरा यानी कि हम हेमेस्ट्रिंग मसल्स का प्रयोग होता है। अभी मैं जस्ट बताई हूँ, जो हेमेस्ट्रिंग मसल्स होती है तीन मांसपेशियों से मिलकर बनी होती है, biceps femoris, semi membranosus and semi tendinous. इस हेमेस्ट्रिंग ग्रुप का काम होता है घुटने को मोड़ना, यानी कि घुटने को फ्लेक्शन, नी फ्लेक्शन करना। तो यहाँ पे घुटने का मोड़ना राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, यहाँ घुटने को फैलाने में क्वाड्रिसेप्स मसल्स, कोहनी को फैलाने में ट्राइसेप्स मसल्स और कोहनी को मोड़ने में बाइसेप्स मसल्स।
क्वेश्चन नंबर उनतीस है, लंबी दूरी के श्रेष्ठ पुरुष और महिला धावकों में होते हैं। तो दोस्तों दो बार क्वेश्चन रिपीट हो गया। लंबी दूरी की जो भी क्रियाएं होंगी वो सहनशीलता में कन्वर्ट होंगी, हृदय कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस में कन्वर्ट होगी। और जो आप जानते हैं कार्डियो रेस्पिरेटरी यानी कि जो हमारी हृदय मांसपेशी होती है उसमें ज़्यादातर रेड मसल फाइबर होती है। तो जो लंबी दूरी की चीज़ें होती हैं उसमें रेड मसल फाइबर यानी कि धीरे धीरे संकुचित होने वाले फाइबर्स काम आते हैं, जिस जो एरोबिक क्रियाओं में ज़्यादा काम आती हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा धीमे स्फुरण वाले तंतु, ठीक है। और जब आपका जो धीमी गति वाली मांसपेशियां होती हैं वो स्लो ट्विस्ट होती हैं, जो ऑक्सीजन ले जा सकती हैं और ईंधन के रूप में वसा तथा कार्बोहाइड्रेट्स का प्रयोग करके एरोबिक क्रिया को काफ़ी समय तक जारी रख सकती हैं। ये मांसपेशियां अर्थात रेशे लंबे समय तक संकुचन करते रहते हैं, लेकिन कम शक्ति के, लेकिन कम शक्ति के साथ। याद रखिएगा एंड्योरेंस वाला, देखो देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन जरूर पूछता है घुमा फिरा के जो स्पोर्ट ट्रेनिंग का होता है। क्वेश्चन पूछा हुआ था कि जैसे एंड्योरेंस वाले में कौन सी क्रिया सही होगा, तो एंड्योरेंस या शक्ति सहनशीलता, एंड्योरेंस सब आते शब्द आते ही आप ये ध्यान रखिएगा, एंड्योरेंस मतलब ज़्यादा समय और कम इंटेंसिटी, यानी कि ज़्यादा टाइम ज़्यादा रहेगा और जो इंटेंसिटी यानी तीव्रता होगी कम होगी, याद रखिएगा। तो ऐसा सोच के ही आप आंसर देंगे तो सही आंसर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार जो रेड मसल फाइबर होती है लंबे समय तक संकुचन करते रहते हैं, लेकिन कम शक्ति के साथ, कम शक्ति के साथ, क्योंकि ज़्यादा शक्ति एकाएक लगाएंगे तो वो ज़्यादा समय तक अब नहीं कार्य कर पाएंगे। ज़्यादा शक्ति में आपका होता है स्लो ट्विस्ट फाइबर, जो फास्ट ट्विस्ट फाइबर जो आपका वाइट मसल फाइबर होते हैं। लंबी दूरी के धावकों में धीमे स्पीड वाले तंतु ज़्यादा काम करेंगे या ज़्यादा पाए जाएंगे। जो आपका स्ट्रेंथ और जो स्प्रिंट रेसें होती हैं उसमें कौन सा मसल फाइबर काम करेगा ज़्यादा, तो उसमें ज़्यादा फाइबर होंगे वाइट मसल फाइबर, जो फास्ट ट्विस्ट फाइबर होंगे अनएरोबिक क्रियाओं में white muscle fibre. Question number तीस है, कौन सी मांसपेशियां हमारे शरीर के कुल वजन का टू अपान फाइव भाग होते हैं? तो दोस्तों हमारे शरीर में जो मांसपेशी होती हैं समस्त शरीर के भार का पैंतालीस परसेंट भाग केवल मांसपेशियों का होता है, उसमें से चालीस परसेंट भाग ऐच्छिक मांसपेशियां, कंकाल मांसपेशियां का होता है। तो यहाँ पे कंकाल मांसपेशियां, स्वैच्छिक मांसपेशियां आपका राइट आंसर हो जाएगा। हमारे मानव शरीर में कुल छह सौ उनतालीस मांसपेशियां होती है, जिसमें से छह सौ केवल पाई जाती हैं आपके स्वैच्छिक मांसपेशियां, ठीक है।
तो हमारे शरीर में छः सौ उनतालीस मांसपेशियां होती है, जिसमें चार सौ मांसपेशियां केवल कंकाल मांसपेशियां का पाई जाती है, याद रखिए। तो हमारी जो मांसपेशियां होती हैं शरीर के भार का पैंतालीस परसेंट होती है, चालीस परसेंट भाग केवल रेखित कंकाली मांसपेशियां का होता है। और कितनी मांसपेशियां होती है? छः सौ उनतालीस, उसमें से चार सौ मांसपेशियां खाली कंकाल मांसपेशियों का होता है। और हमारे जो मांसपेशी होती है एक बटे चार भाग प्रोटीन यानी कि पच्चीस परसेंट भाग प्रोटीन से और तीन बटे चार भाग पानी यानी कि पचहत्तर परसेंट भाग पानी से बना होता है। तो हमारे मांसपेशियों में पचहत्तर परसेंट पानी और पच्चीस परसेंट प्रोटीन होता है। और सर्वाधिक पेशियाँ हमारे पीठ में एक सौ अस्सी मांसपेशियाँ पाई जाती हैं। और जो मांसपेशी के अध्ययन को मायोलॉजी बोला जाता है। और जो पेशी कोशिकाएं जो है भ्रूण के मीसोडर्म से बनते हैं, ये भी याद रखिएगा। लेकिन अपवाद स्वरूप क्या है कि जो हमारी आंखों की आयरिस और सिलियरी मसल्स होती हैं ये भ्रूण के एक्टोडर्म से बनी होती हैं और सभी जो है भ्रूण के मीसोडर्म से बनती हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि मानव शरीर के वजन का कितना परसेंट वजन स्वैच्छिक मांसपेशियों का होता है। अभी जस्ट मैं बताई हूँ कि हमारे शरीर के वजन का पैंतालीस परसेंट भाग मसल्स का होता है, जिसमें चालीस परसेंट भाग खाली ऐच्छिक मांसपेशियां यानी सैच कंकाली मांसपेशियों का होता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं? तो छः सौ उनतालीस पाई जाती है। तो छः सौ उनतालीस यानी कि यहाँ पे छः सौ से अधिक राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं? तो मानव शरीर में कुल छः सौ उनतालीस मांसपेशियां पाई जाती हैं, जिसमें से चार सौ मांसपेशी केवल ऐच्छिक मांसपेशियों का होती है, यानी कंकाली मांसपेशियों का। नेक्स्ट है, ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी किस में स्थित होती है? अभी जस्ट मैं बताई, ये हमारे हिप यानी कि कूल्हे में स्थित होती है। हमारे हिप यानी कि कूल्हे की जो ग्लूटस मसल्स होती है तीन मांसपेशियों से मिलकर बनी होती है। ग्लूटियस मैक्सिमस जो हमारे कूल्हे की सबसे बड़ी और शरीर की सबसे बड़ी मसल्स होती है, और gluteus medius and gluteus minimus जो ग्लूटियस मिनिमस होती है कूल्हे की सबसे छोटी मसल्स होती है और गहरी। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी स्थित होती है, तो ये भी नितंब यानी कि श्रोणि आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, सबसे बड़ी मांसपेशी कौन होती है दोस्तों? तो सबसे बड़ी हमारे शरीर की होती है ग्लूटियस मैक्सिमस, और सबसे छोटी होती है कान की स्टेपेडियस, सबसे लंबी होती है सार्टोरियस, ठीक है, लार्जेस्ट बोलेगा तो सार्टोरियस। और जो कूल्हे की सबसे छोटी बोलेगा दोस्तों तो ग्लूटियस मिनिमस होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, टेलर मांसपेशी है तो, तो सार्टोरियस को ही हम टेलर मांसपेशी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, शरीर में सबसे लंबी मांसपेशी कौन है? तो अभी जस्ट बताई सार्टोरियस होती है।
क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, वह पेशी जो सिर को घुमाती है। तो दोस्तों हमारी गर्दन जो है स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड, स्प्लेनियस कैपिटस, लॉन्गिसिमस कैपिटस, ये तीनों मिल करके जो है सिर को घुमाती है। सिर की सबसे बड़ी मसल्स हो जाती है स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड। ये तीनों muscles sternocleidomastoid, splenius capitis, longissimus capitis तीनों मिलकर हमारे सिर को घुमाने का काम करती है। क्वेश्चन नंबर चालीस है कि शरीर के किस भाग में बृहद और मजबूत मांसपेशियां पाई जाती हैं? तो सबसे बड़ी मसल्स हमारे कौन है? ग्लूटियस मैक्सिमस। ये कहाँ है? लोअर लिम्ब में। तो यहाँ पे लोअर लिम्ब आपका निम्न भाग आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, निम्न में से कौन सी मांसपेशी कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है? दोस्तों कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है लैटिमस डोर्सी। ठीक है, सबसे चौड़ी मांसपेशी होगी लैटिमस डोर्सी। लैटिमस डोर्सी जो होती है रोइंग मसल्स कहलाती है, याद रखिएगा। कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, शरीर की सबसे मजबूत स्नायु है। तो दोस्तों यहाँ पे कोई भी नहीं होगा, स्नायु की बात बोला है, फिर भी अगर वो मानेगा तो जो हमारे निचले भाग की जो सबसे मजबूत मसल्स होती है, हमारे क्वाड्रिसेप्स होती है, तो यहाँ पे रेक्टस फेमोरिस हो सकता है, बट यहाँ पे स्नायु की बात बोला है। और मसल्स की बात बोलेगा, सबसे मजबूत मसल्स तो हमारे जो निचले जबड़े की मैंडिबल हड्डी होती है उस पर चढ़ा हुआ जो मसल्स होता है मसेटर मसल्स, वो सबसे मजबूत मसल्स होती है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है कि मानव शरीर में सर्वाधिक शक्तिशाली मांसपेशियां कहाँ होती हैं? तो हमारे जबड़ों में होती है, जिसे हम मसेटर मसल्स कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी है? तो मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशी हमारी निचले जबड़े की मसेटर मसल्स होती है, बट यहाँ पे कोई ऑप्शन दिया नहीं है, तो यहाँ पे अगर नहीं दिया रहेगा तो यहाँ पे क्वाड्रिसेप्स राइट हो सकता है, आयोग समझ सकता है कौन सा ऑप्शन मानेगा, लेकिन हमारे निचले लोअर लिम्ब में सबसे मजबूत हमारा क्वाड्रिसेप्स जांघ के सामने वाली मसल्स होती है।
क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, मांसपेशियों के टिश्यू में कितने परसेंट जल होता है? तभी जस्ट बताई हूँ, पच्चीस परसेंट प्रोटीन से और पचहत्तर परसेंट पानी से बना होता है, तो पचहत्तर परसेंट यहाँ पे पानी होगा और हमारे शरीर में साठ से सत्तर परसेंट पानी होता है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, सोलियस मांसपेशी कहाँ स्थित होती है? तो दोस्तों सोलियस मांसपेशी जो होती है पाँव के निचले भाग में होती है। कहाँ होती है? पाँव के निचले भाग में। जो सोलियस मांसपेशी पाँव के निचले भाग में पाई जाती है, सभी स्तनधारियों में यह मांसपेशी नहीं पाई जाती है। यह घुटने के नीचे से तलवे तक पाई जाती है। सोलियस मांसपेशी कहाँ? घुटने के नीचे से हमारे तलवे तक जाती है। यह पेशी सीधे खड़े होने में तथा पैरों द्वारा होने वाले विविध प्रकार के कार्यों में सहायक होती है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, कॉफ मसल्स पिंडली मांसपेशी का वैज्ञानिक नाम है। तो दोस्तों पिंडली मांसपेशी जो हमारे घुटने के जस्ट पीछे जो होती है, जो उठा हुआ भाग होता है, गैस्ट्रोनीमियस जिसे हम कहते हैं। गैस्ट्रोनीमियस दोस्तों कॉफ मसल्स को हम दूसरा हृदय भी कहते हैं, ये याद रखिएगा। एक मजबूत होती है पिंडली की मांसपेशी तो आप अच्छे से वर्क कर पाते हैं। इसको दूसरा हृदय भी ब्लड सप्लाई में बहुत अच्छा मदद करता है। इसके बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। तो यह गैस्ट्रोनीमियस बोला जाता है कॉफ मसल्स को। यह मानव शरीर के निचले टांग के पिछले भाग में स्थित होती है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, मांसपेशियों का अध्ययन कहलाता है। दोस्तों मांसपेशियों का अध्ययन मायोलॉजी कहलाता है, हड्डियों का अध्ययन और ऑस्टियोलॉजी, जोड़ों का अध्ययन ऑर्थोलॉजी और तंत्रिका तंत्र का अध्ययन न्यूरोलॉजी कहलाता है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, मांसपेशियां मानव शरीर को प्रदान करती हैं। तो दोस्तों यह आकृति प्रदान करती हैं मांसपेशियां, ठीक है। और कोशिका में पाए मायोफाइब्रिल होते हैं सबसे छोटी इकाई, जिनके फलस्वरूप संकुचन और प्रसारण होता है। क्वेश्चन नंबर पचास है, अस्थि मांसपेशी की संकुचनशील इकाई है। तो कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट की बात करेगा तो यहाँ पे संकुचनशील इकाई होता है सार्कोमियर, ठीक है। तो दो जेड लाइनों के बीच जो स्थान होता है एक्टिन और मायोसिन का, उसको सार्कोमियर कहते हैं। और एक्टिन फिलामेंट के मायोसिन फिलामेंट पे फिसलने पर मांसपेशी कॉन्ट्रैक्ट होता है। जहाँ पे दोनों जेड लाइन आपस में मिल जाते हैं उसको हम संकुचनशील इकाई बोलते हैं, सार्कोमियर, ठीक है। और कार्यात्मक इकाई है आपका मांसपेशी तंतु यानी मायोफाइब्रिल।
क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, मांसपेशी की प्रकार्यात्मक कुशलता किस पर निर्भर करती है? तो दोस्तों जैसे कि मांसपेशी तंतु दो प्रकार की होती है, रेड मसल फाइबर और white muscle fibre. Red muscle fibre slow twist होती है, एरोबिक क्रियाओं में मदद करती है, सहनशीलता वाले खेलों में मदद करती है, लंबी समय के लिए क्रियाओं में। जो फास्ट ट्विच फाइबर होती है वह वाइट मसल फाइबर होती है, जो अनएरोबिक क्रियाओं जैसे स्ट्रेंथ और कम समय के क्रियाओं में उच्च शक्ति वाले जैसे स्प्रिंट दौड़ आदि में कार्य करती हैं। तो यह हमारे रेशों का गुण जो मांसपेशी तंतु का जो गुण होता है, रेड मसल फाइबर है कि फास्ट वाइट मसल फाइबर है, उस पर निर्भर करता है। तो रेशों के गुण पर निर्भर करता है। मांसपेशी की जो कार्यात्मक कुशलता है वह रेशों के यानी मांसपेशी तंतु के गुण पर निर्भर करता है। इसलिए कार्यात्मक इकाई है आपका मांसपेशी फाइबर और संकुचनशील इकाई है सार्कोमियर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बावन है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन। टी टेस्ट इस संभावना पर आधारित होता है कि दो प्रतिदर्शों के मध्य है। तो दोस्तों टी टेस्ट यह संभावना पर आधारित होता है कि दो प्रतिदर्शों के मध्य दोनों में सामान्य भेद को प्रदर्शित करता है यह। ठीक है, और टी टेस्ट यानी कि दो प्रतिदर्शों के मध्य समान भेद पर आधारित होता है। इस परीक्षण को, टी टेस्ट को वर्ष 1908 में विलियम सीली गॉसेट ने प्रारंभ किया था। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में वे सारे महत्वपूर्ण मसल से रिलेटेड क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। और जो थ्योरी सेशन देखना है तो आप एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के सेशन में जाइए और मांसपेशी से रिलेटेड सभी वीडियोज़ को आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, जिसमें आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम स्वसन तंत्र के बारे में होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।